चातर के उपर बिजली का तार तूटकर गिरा चातर की मौत बिजली विभाग की लापरवाही आई सामने उत्तर प्रेदेश के जिला मुरादबाद जनपत के थाना मुदापानेक शेत्र के गाउं हसन गंज में बिजली विभाग की लापरवाही से आठमी क्लास की छातर के उपर जरजर तार तूट कर उसके उपर गिर गया जिससे उसकी मौत हो गई बताया जा रहा है कि गाउं के अंदर कोई ना कोई हाथसा आए दिन होता रहता है जिसकी शिकायत ग्रामिनों ने कई बार बिजली विभाग को लिखित में दे चुके हैं लेकिन बिजली विभाग की लापरवाही इतनी बढ़ गई है कि मुदापानेक शेत्र में कोई ना बहराम मच गया परिवार वाले मृतक को उठा कर घर पर ले गए उसके बाद परीजनों ने जिन्दगी की आस लगाती हुए मौके पर डॉक्टरों को बलाया लेकिन डॉक्टरों ने अर्विंद पुत्र श्रीपाल को मृतक खोशित कर दिया हम दिनित सागर है तो क्या मामला है आजी यह मामला ग्राम हासन गंजी में है यह बिजली विभाग की लापरवाई की कारा है यह गटना गटी है जिसमें एक बच्चे के उपर लगब उसकी एज 15-16 साल की उमर होगी उसको उपर तार गड़ा है तो उसकी बहुत गंभीर हा सब्सक्राइब कुछ पता नहीं कि क्या होगा आगा है अचाहिस से पहले कभी सिकाय करी हां कई ऐसा इससे पहले भी कई घास से हमारे गावं महों हो चुके हैं और कई लड़के मतलब परिसान है किसको विखमी hem लड़न तो यह बहुत है को लापर गांक कौन सी लाएं है यह गाऊं के अंदर है गाऊं के अंदर गयारा आ laugh नगे तार है और कोई भी इतार पर जाल नहीं है विर्कुल नंगे तार आप स्कूल अंपर की स्कूल के आगे इसकूल के आगे हिता उनगे तरॉड शे। नियाई उल्हिए और में रोड है बिप्रव्या खेचवारि इस्कूल का अगे गराता है रात क्या नाम आपका देखने के लिए मेडम आई नहीं है इसको खुला आया नहीं खुला यह इसको पर तो इसके उपर अठार तो कर दोyst गया है Nawal nag यृट परीजों बचे मेंगा आपका जदक ही तो वहां पर पोड़ते साथ में दीडिफेंद साथ में एखे थी तैंकर बैचा साथ वहां यह घ तारी दरफ़ता है कजा आठम बड़ता हूं कजा आठम